Let's do question number first of exercise 3A that is whole numbers. Question number first is write the next three whole numbers after 3, 0, triple, 9. हमें 3, 0, triple, 9 के बाद के whole numbers. Next three numbers लिखने हैं. तो whole numbers कैसे लिखेंगे? दिखिये हमें 3, 0, triple, 9 के बाद के लिखने हैं. Whole numbers हमेशा याद रखेंगे हमेशा 0 से start होते हैं. और continuation में होते हैं. लाइक 1, 2, 3, 4. तो इसका मतलब है इससे next number क्या होगा? आप इसमें 1 add कर देंगे तो आपका next number निकली आएगा. तो ये देखिये इसमें मैंने 1 add किया. तो ये कितना आ गया? 0, 0, 0, 1 and 3. ये हमारा next number आ गया. तीन ऐससे next number निकल लें. तो आप चाहें तो इसको continuation में automatically लिख सकते हैं या 1 add करकर के लिख सकते हैं. तो ये आ गया 3, 1, double, 0, 1. 3, 1, double, 0, 1 में 1 add किया. तो ये कितना आ गया? 3, 1, double, 0, 2. ये हमारे next three numbers हो गया. आप चाहें तो इससे जादा कहें तो इससे जादा भी निकाल सकते हैं. answer. Let's do next question now. Next question is write the three whole numbers occurring just before this number. कितना है ये? ये है 10,001 से पहले के तीन whole number निकालने हैं. जब भी पहले के कहता है तो हम minus कर देंगे. तो चलिए कैसे करेंगे? देखिए हमें निकालना है 10,001 के before निकालने है. तो हमें इस case में बात के three numbers निकालने थे. इसमें before के. तो इसमें हमने plus कर दिया था. अब हमें पहले के numbers निकालने हैं. तो हम इसमें से minus कर देंगे. तो 10,001 में से हमने one minus किया तो यह कितना हो गया? 9,998 is the answer. Let's do third question now. Third question is how many whole numbers are there between 1032 and 1209? वो कह रहा है third question में 1032 and 1209 के बीच में कितने whole numbers हैं यह बताना है? तो कैसे निकालेंगे? हम अगर बड़ी digit में से smaller digit minus कर देंगे तो हमारे whole numbers में निकल जाएंगे. for example मैं आगर कहती हूं कि मेरे को 7 and 10 के बीच के whole numbers बताने हैं तो या तो मैं इसमें से 10 में से 7 minus करूंगी तो 3 आएगा लेकिन 2 ही whole numbers होते हैं 2 whole numbers होते हैं तो क्यों 10 में से 7 minus कि 3 आया क्योंकि इसमें 10 include है तो हमने क्या किया यह जो आया 3 उसमें से 1 minus कर दिया क्योंकि हमें between के निकालने थे तो हमें पता चल गया सिर्फ 2 whole numbers है 7 और 10 के बीच में that is 8 and 9 इसी तरीके से अब 1 2 0 9 में से मैंने 1 0 3 2 minus किया तो हमें whole numbers पता चल गया यह 7 10 में से यह क्यारी ले लिया तो 1 हुआ यह 10 हो गया 10 में से 3 गया 7 and 1 में से 0 गया 1 तो कितने whole numbers है 177 लेकिन इसमें से 1 minus करेंगे क्यों क्योंकि जब हमने minus किया है तो हमारा यह number भी include है लेकिन हमें whole numbers निकालने थे इन दोनों के बीच में तो बीच में निकालने का मतलब है midween का मतलब है कि न यह include है न यह value include होनी चाहिए तो यह include आ रही है इस minus करने में तो इसलिए हमने 1 minus कर दिया तो यह कितने आ गए 176 तो हम लिख सकते हैं there are 176 whole numbers between 1032 and 1209 answer let's do question number fourth question number fourth में कह रहा है which is the smallest whole number मैंने आपको chapter start करने से पहले ही पताया था whole number always start होते हैं 0 से तो हमारा zero क्या हुआ सबसे smallest whole number हुआ तो इसका answer क्या है zero is the answer